हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका earningfolio में। मेरा नाम प्रज्ञा द्विवेदी है और आज हम लोग Wabco India के रिजल्ट्स के बारे में चर्चा करेंगे। हमारा एनुअल रिजल्ट्स के लिए क्या forecast था और एक्चुअल जो रिजल्ट आया, कंपनी ने जो एक्चुअल रिजल्ट पोस्ट किया है एनुअली, वो क्या, उसके नंबर्स कैसे आए हैं और 19-20 के लिए हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इस कंपनी में कितनी ग्रोथ और कितना रेवेन्यू हम इस कंपनी से एक्सपेक्ट कर सकते हैं और आम निवेशकों के लिए इस कंपनी में बने रहना चाहिए या फिर इस कंपनी से एग्जिट होने का टाइम है। ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। और साथ ही अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं। तो Wabco India लिमिटेड एक ब्रेकिंग सिस्टम की कंपनी है। ब्रेक सिस्टम और टेक्नोलॉजी, ये सारी चीज़ें कमर्शियल व्हीकल्स के लिए मेनली ये बनाती है। इसका डिटेल एनालिसिस भी मैंने अपने चैनल पे अपलोड किया हुआ है, आप चाहें तो ज़रूर उस वीडियो को देख सकते हैं। नंबर्स अगर हम देखें तो इसने 2018 में एनुअली 26,000 मिलियन का रेवेन्यू पोस्ट किया था। 2019 में इसका रेवेन्यू बढ़कर लगभग 28,000 मिलियन का हो गया। इसने लगभग एनुअली 9.3% की ग्रोथ रेवेन्यू में पोस्ट की है और नेट प्रॉफिट में इसका नेट प्रॉफिट 2018 में 2,700 मिलियन के अराउंड था, जो कि 2019 में बढ़कर 2,800 मिलियन के अराउंड हो गया। ये लगभग 3.4% की प्रॉफिट ग्रोथ है। 2018 और 19 के फर्स्ट और सेकंड क्वार्टर में इन्होंने बहुत अच्छा रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट पोस्ट किया था। उसका रीजन था इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट और माइनिंग प्रोजेक्ट बहुत अच्छे ग्रोथ पाथ पे थे, पर अभी ऑटो सेक्टर थोड़ा डिक्लाइन मोड में है। इसके चलते इसके रेवेन्यू में ग्रोथ उतनी अच्छी थर्ड और फोर्थ क्वार्टर में नहीं आई है। ये ओवरऑल रेवेन्यू में जो ग्रोथ आई है वो थोड़ा सा एक्सपेक्टेशन से कम आई है because of third and fourth quarter थोड़े बिगड़े हुए हैं। हमारा जो एस्टिमेटेड ईपीएस था वो 165 के अराउंड का ईपीएस एस्टिमेटेड था, जबकि एक्चुअल ईपीएस इसने 148 का लगभग अराउंड पोस्ट किया है। तो हमारा जो ईपीएस टारगेट है वो लगभग 10.07% से मिस हो गया है। ये इसका रीजन यही है कि थर्ड और फोर्थ क्वार्टर में रेवेन्यू अच्छा नहीं मिला है कंपनी को और प्रॉफिट भी अच्छा नहीं आया है because of overall auto sector में थोड़ा सा डाउन टाइम चल रहा है। फ्यूचर एक्सपेक्टेशन हमको यही है इस कंपनी में कि 2019-20 में एक्सपेक्टेड रेवेन्यू 31,000 मिलियन के अराउंड हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो कि लगभग 10% की ग्रोथ होगी। और 19-20 में हम जो प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट है, वो लगभग 2,900 के अराउंड, 900 मिलियन के अराउंड हम प्रॉफिट में ग्रोथ एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जो कि लगभग 5% है। और एस्टिमेटेड ईपीएस हमारा 19-20 के लिए रहेगा 156 रुपीज। ये जो नंबर्स है ये नंबर चेंज भी हो सकते हैं। हम आने वाले समय में Quarterly रिजल्ट्स पर नजर रखेंगे और अकॉर्डिंग टू Quarterly रिजल्ट्स हम एनुअल रिजल्ट्स को प्रिडिक्ट करने की कोशिश करेंगे।
अब अगर हम आम निवेशकों की बात करें तो ये कंपनी बहुत ही अच्छी कंपनी है विद स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स। तो इस कंपनी में घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत ही अच्छे वैल्यूएशंस पे ये कंपनी अभी मार्केट में अवेलेबल है। कोई भी डिप आए इसके प्राइस में तो ज़रूर SIP करनी चाहिए। अभी जो रेवेन्यू में या प्रॉफिट में जो डिक्लाइन आ रहा है या जो उतनी अच्छी ग्रोथ अकॉर्डिंग टू एक्सपेक्टेशंस नहीं आ रही है because of overall auto sector में ग्रोथ बहुत अच्छी नहीं चल रही है, डाउन ट्रेंड में है। जैसे ही ऑटो सेक्टर में टर्न अराउंड आएगा और मार्केट में अच्छे अच्छे जब रिजल्ट्स आएंगे तो इस कंपनी को सेल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। बहुत ही बढ़िया कंपनी है, आम निवेशक इस कंपनी में ज़रूर बने रह सकते हैं जिन्होंने इन्वेस्ट किया है। पर ये कंपनी लॉन्ग टर्म की है, आप ये मत सोचिए कि एक या दो क्वार्टर में आप इस कंपनी से प्रॉफिट बनाकर निकल सकते हैं। पर अगर आप लंबे समय के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो इस कंपनी को ज़रूर होल्ड करें और कई गुना प्रॉफिट ये कंपनी से हम मुनाफा हम कमा सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमें इसके बारे में ज़रूर बताएं, या अगर आपके कोई और भी सवाल है तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।